जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू अपने channel be perfect with MEETU SHUBHAAYU में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और ईश्वर से आप सबकी खुशहाली की कामना करती हूँ। सो, दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। बेसिकली लेडीज़ और गर्ल्स के लिए और जो वुड बी मॉम्स हैं उनके लिए, जो फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं उनके लिए भी और न्यूली वेड्स के लिए भी। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि लोगों के, लोगों को इसके बारे में अवेयरनेस आ सके, लोगों को इसके बारे में पता होना, पता हो सके, because इसके बारे में हर किसी को पता होना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे कि आज का मेरा टॉपिक है ECTOPIC PREGNANCY, कि ECTOPIC PREGNANCY क्या होती है। ECTOPIC PREGNANCY का बेसिकली मैं इन शॉर्ट या सीधे साधे शब्दों में बोलूं कि बच्चे का विकास बच्चेदानी में यानी कि यूट्रस में ना होकर शरीर के किसी अन्य भाग यानी कि बॉडी के किसी और पार्ट में उसका डेवलप होना, उसका विकास होना। बच्चे का विकास होगा लेकिन वो बच्चेदानी में नहीं होगा, किसी और जगह पे होगा। और बेसिकली ज़्यादातर केसेस में ये पाया गया है कि जो बच्चे का विकास है वो फैलोपियन ट्यूब में होना स्टार्ट हो जाता है, और जगह पे भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा केसेस में ये पाया गया है कि फैलोपियन ट्यूब में बच्चे का विकास होना शुरू हो जाता है। और बात रही इसके चांसेस की, ECTOPIC PREGNANCY के कितने चांसेस रहते हैं। ECTOPIC PREGNANCY का 100 में से एक केस सामने आ ही जाता है, यानी कि 100 में से एक लेडीज में ये प्रॉब्लम पाई जाती है ऑन एन एवरेज। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसके कारण क्या होते हैं। कारण इसके बहुत सारे होते हैं। सबसे मेन, मतलब मेन क्या मैं आपको जो डिस्कस करने जा रही हूँ आपसे वो सारे ही मेन हैं। नंबर वन है कि फैलोपियन ट्यूब का चिपका होना। अब बात आती है, कई लोग कंफ्यूज होंगे कि भैया ये फैलोपियन ट्यूब होती क्या है। तो मैं आपको इसके कारणों को डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक बहुत इजी सा एग्जाम्पल देके मैं आपको ये क्लियर करूँगी कि फैलोपियन ट्यूब क्या होती है और वो किससे कनेक्टेड होती है। तो हम यहाँ एग्जाम्पल लेते हैं नल, बाथरूम या किचन का नल, कोई भी एक नल जिससे पानी आता हो, उसमें लगा हुआ एक पाइप, देन वो पाइप जा रहा है हमारा बाल्टी के अंदर। अब इसको समझिए कि इसमें कौन सा पार्ट क्या है। नल जो है हमारा उससे पानी आ रहा है, तो नल में पानी हमारा एक तरह से मतलब आप कह सकते हो आ रहा है, तो वो जो नल है हमारा वो हो गया ओवरी। ओवरी यानी कि जहाँ पे हमारा जो एग है वो फर्टाइल होता है, एग पनपता है, तो हमारा नल ओवरी हो गया। ओवरी में हमारा जुड़ा हुआ है इस तरह से पाइप यानी कि फैलोपियन ट्यूब। ओवरी में एग पनप, क्रिएट होता है। देन वो धीरे धीरे फेलोपियन ट्यूब में आता है, यानी कि पाइप में आता है। फेलोपियन ट्यूब में कुछ टाइम रहने के बाद वो नीचे बाल्टी, यानी कि फेलोपियन ट्यूब से जुड़ी होती है हमारी यूट्रस, यानी कि बच्चेदानी, यानी कि पाइप से, फेलोपियन ट्यूब से होके वो हमारा बाल्टी में जा रहा है। जिस तरह से नल में पानी है, पानी गया हमारा न, पाइप से और फिर वो गया बाल्टी में, तो यहाँ नल हो गया हमारी ओवरी, पाइप हो गया हमारा फेलोपियन ट्यूब और बाल्टी हो गई हमारी यूट्रस। तो यहाँ फेलोपियन ट्यूब से में जब एग नीचे ना जाके, यानी कि बच्चेदानी में यूट्रस में ना जाके जब वो फेलोपियन ट्यूब में ही रुक जाता है, तो बेसिकली इस चीज को बोलते हैं हम ECTOPIC PREGNANCY. आई होप आपको इस एग्जाम्पल से समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट हम दोबारा स्विच करते हैं कि इसके कारण क्या रहते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, नंबर वन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रीजन, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रीजन होता है वो होता है हमारी फेलोपियन ट्यूब का चिपका होना। जब हमारी फेलोपियन ट्यूब चिपकी होती है तो जब एग ओवरी से उसके अंदर आता है तो वो चिपके होने के कारण आगे यूट्रस में वो ट्रांसफर नहीं हो पाता है, वहीं रुक के रह जाता है, वहीं बेबी का विकास होना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट कारण होता है पीआईडी की प्रॉब्लम। पीआईडी को मैं डिटेल में नहीं लूंगी, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप लोग कंफ्यूज कर जाएंगे। तो पीआईडी को इन शॉर्ट में बोलूंगी, जो वुमेन्स में लाइक इन्फेक्शंस वगैरह, कोई तरह का कोई इन्फेक्शन, कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम होना, तो इस कारण भी क्या होता है, कई बार ECTOPIC PREGNANCY के चांसेस हो जाते हैं। नेक्स्ट, जो लेडीज स्मोकिंग और ड्रिंकिंग करती हैं उनके साथ भी ECTOPIC PREGNANCY के चांसेस रहते हैं। नेक्स्ट, फैमिली प्लानिंग के लिए जो हम ऑपरेशन कराती हैं लेडीज, उसका टाइम गलत चूज हो जाना। मान लीजिए एग ऑलरेडी, मतलब जो आपने ऑपरेशन कराया उससे पहले एग आपकी उसमें ओवरी में आ चुका है और जब आपने इंटरकोर्स किया तो एग के साथ हमारा स्पर्म भी मिल गया, यानी कि वहां पे जायगोट यानी कि बच्चे का पनपना स्टार्ट हो गया और उसके बाद हमने ऑपरेशन करा लिया। अब ऑपरेशन कराने से क्या होगा, यूट्रस का जो फंक्शन है वो तो रुक जाएंगे, लेकिन ऑलरेडी जो हमारा फर्टाइल एग है वो फेलोपियन ट्यूब में है, तो वहां तो उसका विकास हो जाएगा, वो यूट्रस तक नहीं पहुंच पाएगा। तो इसलिए जब भी आप फैमिली प्लानिंग का ऑपरेशन कराएं उसका टाइम अच्छे से डॉक्टर से कंसल्ट करके चूज करें, सेफ टाइम होना चाहिए, ECTOPIC PREGNANCY के चांसेस बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट हमारा होता है कि कोई हमारी सर्जरी पहले से हो चुकी होती है। कई बार क्या होता है, PREGNANCY से पहले ही कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ जाते हैं या कुछ व्हाटएवर कोई भी रीजन हो सकता है, मतलब किसी भी तरह की अगर हमारी PREGNANCY पहले हो चुकी है तो उन केसेस में भी कई बार ECTOPIC PREGNANCY के चांसेस बन जाते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट ये है कि कॉपर टी का लगा होना। बेसिकली कॉपर टी सेफ है, मैं आपको ये बता के डरा नहीं रही, लेकिन कई बार कुछ केसेस में ये भी हो जाता है कि जो जिनके कॉपर टी लगी हुई है, कॉपर टी यूज करते हैं, उस केस में भी कई बार ECTOPIC PREGNANCY के चांसेस बन जाते हैं। चांसेस वहां कम होते हैं, लेकिन अगर हम रीजंस फाइंड आउट करें कि what are the causes of ECTOPIC PREGNANCY, तो उसमें एक रीजन आपको ये भी मिलेगा। तो ये थे दोस्तों कुछ कॉजेज, मेन रीजंस थे ECTOPIC PREGNANCY के।
अब आते हैं हम इसके SYMPTOMS यानी कि लक्षण, कि ECTOPIC PREGNANCY का हम कैसे पता लगाएँ कि मैं, मेरी PREGNANCY है तो वो एक्टॉपिक है या नॉर्मल है। बेसिकली कुछ केसेस में या स्टार्टिंग के कुछ टाइम में ECTOPIC PREGNANCY में बिल्कुल नॉर्मल PREGNANCY जैसे SYMPTOMS होते हैं, लाइक किसी को कुछ जी घबराना, वॉमिटिंग आना, किसी को कुछ अच्छा अच्छा कुछ अलग टाइप का खाने का मन करना, किसी को किसी से बैड स्मेल आना, लाइक जो नॉर्मल PREGNANCY में होते हैं तो स्टार्टिंग के कुछ टाइम में वही SYMPTOMS होते हैं। तो उस समय आपको लगेगा। और नॉर्मली हम जब टेस्ट करते हैं, PREGNANCY टेस्ट करते हैं, घर पे करें या हम यूरिन कराएँ, तो वो हमारा पॉजिटिव आता है और हमें लगता है PREGNANCY हमारी नॉर्मल है या हम प्रेग्नेंट है, इट्स कंफर्म। लेकिन जैसे जैसे ECTOPIC PREGNANCY बढ़ती है तो उसके साथ कुछ प्रॉब्लम्स आनी स्टार्ट हो जाती हैं, लाइक लोअर एब्डोमेन यानी कि पेट के निचले हिस्से में दर्द होना। ये दर्द उस साइड ज्यादा होगा, एक प्रेशर सा आपको फील होगा जिस टाइप, जिस तरफ आपका जो फैलोपियन ट्यूब में आ, हमारी जो ECTOPIC PREGNANCY है यानी कि वो पनप रही है। फैलोपियन ट्यूब हमारी दो होती है, लेफ्ट एंड राइट। अगर हमारी लेफ्ट ट्यूब में बेबी फर्टाइल हो रहा है, बेबी अटका हुआ है, पनप रहा है, तो ये धीरे धीरे क्या फैलोपियन ट्यूब हमारी इस तरह की होती है। अगर वो बेबी का विकास होगा तो वो इस तरह से धीरे धीरे बढ़ेगा, इस पे फैलोपियन ट्यूब पे प्रेशर पड़ेगा, तो जैसे जैसे प्रेशर बेबी बढ़ेगा, प्रेशर पड़ेगा, तो हमारी फैलोपियन ट्यूब पे भी प्रेशर पड़ेगा। तो इस कारण जिस साइड भी ECTOPIC PREGNANCY होगी, चाहे लेफ्ट फैलोपियन ट्यूब में चाहे राइट फैलोपियन ट्यूब में, उस साइड हमें अलग सा प्रेशर या दर्द आप कह सकते हैं फील होगा। और जब टाइम बहुत, मतलब टाइम सही टाइम के ना रहते हमें ये नहीं पता लगा, हमने इसका TREATMENT नहीं लिया, तो एक टाइम पे क्या होगा, फैलोपियन ट्यूब में जब बेबी का विकास ज्यादा होगा, इस तरह से वो बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, तो क्या होगा, फैलोपियन ट्यूब हमारी ब्लास्ट हो जाएगी यानी कि फट जाएगी। फटने से क्या होता है, हमें वेजिनल ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, जो बहुत एक्सेस नहीं होती है, ज्यादा ब्लीडिंग एब्डोमेन में रहती है, लेकिन हमें थोड़ी थोड़ी करके वेजिनल ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। कई बार हमें सोचते हैं कि हमारे पीरियड्स फिर से आ गए हैं या पीरियड्स रेगुलर क्यों नहीं हो रहे हैं, ये भी हम लोग सोचते हैं, लेकिन वो ECTOPIC PREGNANCY का भी एक कारण हो सकता है। ज्यादा ब्लीडिंग से बीपी तुरंत लो हो सकता है, चक्कर आना, घबराहट होना, ये कुछ SYMPTOMS होते हैं बेसिकली जो ज्यादा ECTOPIC PREGNANCY में पाए जाते हैं। अब बात आती है इसकी TREATMENT की, इसका पता हम राइट टाइम से कैसे लगाएँ, वो मैं आपके साथ अब डिस्कस करूँगी। TREATMENT इसका होता है बेसिकली दवाइयां, और जो मेन और सबसे कहते हैं बेस्ट TREATMENT जो इसका होता है दैट इज सर्जरी। सर्जरी में हम क्या करते हैं, जो हमारा जो अंदर फर्टाइल जो हमारा बेबी पनप रहा होता है फैलोपियन ट्यूब में या किसी भी पार्ट में, उसको निकाल दिया जाता है। और बेस्ट डॉक्टर्स ये सजेस्ट करते हैं कि आप उसके साथ फैलोपियन ट्यूब भी, जिसमें चाहे लेफ्ट हो चाहे राइट हो, आप उसको भी आप निकलवा दें तो वो बहुत ज्यादा बेटर रहेगा और बहुत आगे के लिए सेफ चांसेस हो जाएँगे कि आपको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होगी। तो बेटर ये है कि हम उस सर्जरी के द्वारा उस ट्यूब को ही निकलवा दें ताकि आगे हमें कोई इस तरह के चांसेस ना हो, आगे कोई इन्फेक्शन या कोई पार्ट उसमें रह जाए हमारा फर्टाइल बेबी का तो वो उससे कुछ इन्फेक्शन या आगे फिर कोई प्रॉब्लम फर्दर ना हो। तो इस कारण बेटर जो सजेशन है बेटर यही है कि आप सर्जरी करा के उस फेलोपियन ट्यूब को ही रिमूव करवा दें ताकि हमेशा के लिए ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो ये था इसका TREATMENT. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट और मेन क्वेश्चन आता है, या कई बार हम इस टॉपिक के बारे में डर के मतलब सुन के डर भी जाते हैं कि भैया फैलोपियन ट्यूब निकल गई तो अब आगे फर्दर PREGNANCY के चांसेस क्या रहेंगे, फ्यूचर में हम प्रेग्नेंट होंगे या नहीं होंगे, बेबी कंसीव कर सकते हैं नहीं कर सकते। तो इसका बहुत ही एक मतलब सीधे शब्दों में मैं आपको आंसर दूँगी, यस, हम फ्यूचर में कंसीव कर सकते हैं। वो कैसे मैं आपको बताऊँगी। फैलोपियन ट्यूब हमारी दो होती हैं, लेफ्ट एंड राइट। मान लीजिए लेफ्ट में हमारा हमने रिमूव करा दी, जो राइट हमारे पास पड़ी हुई है, तो राइट हमारी एज मतलब नॉर्मल फंक्शन करेगी जैसे पहले करती थी, हाँ, लेकिन PREGNANCY के चांसेस में फिफ्टी परसेंट हो जाते हैं, बिकॉज एक महीने जो एग है वो लेफ्ट ओवरी में, लेफ्ट फैलोपियन ट्यूब में डेवलप होता है और जो सेकेंड मंथ है एक महीने राइट में होता है। ऐसा कभी नहीं होता कि एक ही महीने में लेफ्ट ओवरी में भी हमारा एग डेवलप हो और राइट ओवरी में भी हमारा एग डेवलप हो। तो मान लीजिए आपने लेफ्ट निकलवा दी है, तो यानी कि मान लीजिए मेरी इस महीने लेफ्ट ओवरी निकली है, मतलब फैलोपियन ट्यूब निकली है, तो इस महीने मेरे जो PREGNANCY के चांसेस है वो खत्म हो गए हैं। यानी कि नेक्स्ट मंथ जब आएगा तो वो इसमें एग बनेगा। अगर सब कुछ ठीक रहा, नॉर्मल जो कंडीशन सही होती है PREGNANCY के लिए, तो मेरा PREGNANCY कंफर्म हो जाएगी, मैं कंसीव कर लूँगी। मान लीजिए फिर इस मंथ में नहीं कंसीव कर पाती हूँ, मान लीजिए जून का महीना है, फिर जुलाई का महीना आया, जुलाई में क्या है, इस फैलोपियन ट्यूब में एग डेवलप होना था लेकिन हमारी ये नहीं है, तो जुलाई के महीने में हमारे कोई कंसीव करने के चांसेस नहीं होंगे। फिर मंथ आता है अगस्त का, ये ट्यूब मेरी बिल्कुल ठीक है, अगस्त में अगर सब कुछ सही रहा तो मैं कंसीव कर सकती हूँ। तो PREGNANCY के चांसेस 50% हो जाते हैं। पर ऐसा नहीं होता कि अगर आपकी एक फैलोपियन ट्यूब रिमूव कर दी गई है या एक बार कोई ECTOPIC PREGNANCY का केस आपके साथ फंस गया है या ऐसा हो गया है तो आप दोबारा प्रेग्नेंट नहीं हो सकते। ये बिल्कुल एक मिथ है, ये बिल्कुल एक गलत लोगों की सोच है। लेकिन एक बात मैं आपको हाईली सजेस्ट करूँगी कि टाइमली इसका पता लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है कि हमारी PREGNANCY ECTOPIC तो नहीं है। बेसिकली स्टार्टिंग में जैसा आपको पहले बताया कि नॉर्मल हम PREGNANCY टेस्ट करते हैं, नॉर्मल इसके SYMPTOMS होते हैं जो PREGNANCY में होते हैं। ये बहुत सारे केसेस में मतलब ये नहीं पता लग पाता कि हमारे अंदर जो PREGNANCY कंफर्म हुई है हमारी वो ECTOPIC है या नहीं है। लेकिन PREGNANCY के कुछ एक से यानी कि, अ, सिक्स वीक्स के आसपास या फाइव वीक्स के आसपास हमें एक अल्ट्रासाउंड जरूर कराना चाहिए डॉक्टर से सलाह लेके कि हम ये सिर्फ कंफर्म करना चाहते हैं कि मेरी PREGNANCY कोई ECTOPIC तो नहीं है। बिकॉज अगर बहुत ज़्यादा डिले हो जाती है तो कई बार इससे हमारी जान भी जा सकती है। बिकॉज टाइम के निकलते निकलते अगर PREGNANCY ECTOPIC हुई तो फैलोपियन ट्यूब का ब्लास्ट हो जाना, ब्लास्ट होने से इन्फेक्शन भी फैल सकता है ज़्यादा अगर उसे टाइमली उसे रिमूव नहीं करा गया, उसका TREATMENT नहीं दिया गया। तो मैं हाईली आपको ये रिकमेंड करूँगी कि PREGNANCY के फोर्थ या फिफ्थ या सिक्स, मैक्सिमम मैक्स टू सिक्स वीक तक आप अल्ट्रासाउंड करा के या कोई जो भी टेस्ट आपको ठीक लगे अपने डॉक्टर की सलाह लेके आप ज़रूर करा लें कि आपकी PREGNANCY ECTOPIC तो नहीं है। अगर आपका उसी टाइम कंफर्म होता है नॉर्मल है, देन इट्स ओके। अगर आपको कंफर्म होता है कि ECTOPIC PREGNANCY है आपकी, तो आप वेट मत करिए कि कब फैलोपियन ट्यूब, अ, मेरा ब्लास्ट होगा, कब और SYMPTOMS आएँगे या रिस्क ले लेते हैं या जाने देते हैं। नहीं, ये जानलेवा भी हो सकता है। आपको सही टाइम रहते उसको रिमूव कराना होगा और बेस्ट तरीका ये है। बाकी डॉक्टर आपकी कंडीशंस में, क्लिनिकल कंडीशंस पे डिपेंड करता है कि आपकी कंडीशंस कैसी हैं, आपको क्या TREATMENT रहेगा, लेकिन बेस्ट ये है कि आप उस फैलोपियन ट्यूब को ही रिमूव करवा दें ताकि किसी तरह का कोई इन्फेक्शन या फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम दोबारा आ ही नहीं सके। तो ये बहुत ज़रूरी है कि PREGNANCY का सही टाइम पे ये पता लगाना कि ECTOPIC PREGNANCY है या नहीं है, और अगर है तो उसका टाइमली उसके ब्लास्ट होने से पहले TREATMENT का पता लगाना। तो ये थी मेरी आज एक छोटी सी वीडियो जो बहुत ही मतलब आई थिंक जब मैंने मुझे इस टॉपिक के बारे में पता लगा तो मुझे लगा कि मुझे ये इन्फॉर्मेशन जिन्हें नहीं पता है ज़्यादा से ज़्यादा आगे फॉरवर्ड करनी चाहिए, बिकॉज ये बहुत चीज़ ज़रूरी है क्योंकि ये जानलेवा भी हो सकती है और हम इसको जानबूझ के नहीं करते, अनजाने में हो जाता है। लेकिन अब अनजाने में भी कुछ हुआ है लेकिन वो अगर वो जानलेवा है तो वो गलत है, तो उसका टाइमली पता लगाना, उसके बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो ये थी दोस्तों मेरी आज की एक छोटी सी वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। सो दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।